दोस्तों, आज हम इस छोटे से सर्किट के बारे में आपको बहुत सारी तमाम जानकारी देने वाले हैं। ये जो हमारे पास सर्किट है, ये फिंगरप्रिंट सर्किट है। जैसे कि आप यहाँ से देखो, इस पर लिखा हुआ भी है टच। जैसे ही आप यहाँ से कोई चीज़ टच करते हो तो बल्ब या तो बंद हो जाएगा या जलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, इसमें आप दोनों तरीके का कनेक्शन कर सकते हैं, या तो वो चलना शुरू हो जाएगा या बंद हो जाएगा। उसके लिए देखिए, इसमें कुछ कम अलग से कनेक्शन हुए हुए हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसमें ये एक रिले लगी है जो पाँच वोल्ट डीसी की रिले है। टॉगलिंग करने का एक काम करेगी, यानी कि कभी ज़ीरो कभी वन कभी ज़ीरो कभी वन। लोड की बात करें तो दस एम्पियर से ढाई सौ वोल्ट एसी या पंद्रह एम्पियर से एक सौ पच्चीस वोल्ट एसी या दस एम्पियर से ढाई सौ वोल्ट एसी पे ये काम करेगी। इसके तीन ये पिन दिए हुए हैं जो आप देख पा रहे हैं। इसमें एक एनओ है, एक एनसी है, एक कॉमन है। ठीक है, एनओ का मतलब होता है नॉर्मल ओपन, एनसी का मतलब होता है नॉर्मली क्लोज, यानी कि जब वो नॉर्मल स्थिति में हो तो नॉर्मली क्लोज होगा। ओपन का मतलब होता है वो नॉर्मली ओपन होगा जब वो नॉर्मली स्थिति में हो। ठीक है, यानी कि एक फ्री माइंड हो तो वो या तो नॉर्मल ओपन होगा या नॉर्मल क्लोज होगा। इसमें बीचों बीच जो वायर दिखाई दे रहा है वो बिल्कुल कॉमन वायर है, जिसे हम कॉमन बोलते हैं। अब बात करते हैं इस साइड से। ठीक है, अब इस साइड में जो है, इसमें जो कनेक्शन दिए हुए हैं कुछ, इसमें प्लस माइनस, ठीक है, क्या है प्लस माइनस, और मैं आपको अच्छे से दिखा दें कि इसमें क्या क्या लिखा हुआ है, आप देख ले कभी आपको लगे। देखिए डीसी प्लस डीसी माइनस और आपका इन। ठीक है, तो इनका मतलब जहां आपका ये लगाना है, टच जो लगना है, इसके कनेक्शन बिल्कुल बताए हुए हैं, इसमें किस तरीके से कनेक्शन करने हैं। ये इसमें छोटे छोटे से कंपोनेंट लगे हैं जो एसएमडी कंपोनेंट होते हैं, कंपोनेंट होते हैं, सरफेस माउंट डिवाइस, ठीक है, एसएमडी। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं इसे चलाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है नाइन वोल्ट बैटरी की। आप इस पर देख भी रहे होंगे नाइन वोल्ट की बैटरी है, ये निप्पो कंपनी की है। ठीक है, ये प्लस है माइनस, देखो अगर आप कभी भूल जाओ तो इस पर मेंशन होता है कि प्लस किधर है माइनस किधर है, प्लस और माइनस, माइनस और प्लस। ये इसका एक कनेक्टर होता है। अब ये कनेक्टर बिल्कुल ऐसे ही सेट बैठता है, जैसे आप इसमें लगाओगे तो प्लस वाले के हिसाब से प्लस पहुंच जाएगा और माइनस के हिसाब से माइनस। ठीक है, उसके बाद अगर आप चाहते हैं इसे वर्किंग मोड में चलाना देखना तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आप बिल्कुल इसकी वर्किंग प्रोसीजर और भी कुछ जानकारी पाना चाहते हैं तो बिल्कुल हम सारी चीज़ बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम सिर्फ आपसे एक चीज़ चाहते हैं कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके उतना हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद दोस्तों।